एक गाँव में जॉन नाम की एक सालिम औरत रहा करती थी। उसकी ढेर सारी भैंसें थे और उनके दूध से वो ढेर सारा मक्खन निकाला करती थी। उसी गाँव में मोटू और patlu नाम के पति पत्नी भी रहा करते थे।
ये जॉन तो इतना थोड़ा सा मक्खन देती है, इसमें से तो खाना भी नहीं बनता। काश मेरी भी गैया होती तो मैं उसके दूध से ढेर सारा मक्खन निकालती और मुझे दिक्कत ना होती।
ऐसे ही एक दिन मोटू अपने घर के काम कर रही थी कि इतनी देर में उसकी सहेली आ जाती है।
अरे झटका, तुम इतने दिनों बाद और ये किया, तुम अपनी गैया को अपने साथ क्यों लाई हो? अरे मोटू, तुम तो जानती हो मैं गर्भवती हूँ, अभी कुछ ही दिनों बाद मेरा बेबी आ जाएगा, तो फिर मैं इस गैया का ख्याल कैसे रखूँगी? इसीलिए जब तक मेरा बेबी नहीं होता तुम इस गैया को अपने पास रखो, ये बहुत ज़्यादा दूध देती है जो तुम्हारे काम आ जाएगा। अरे वाह, मैं इसे खुशी-खुशी अपने पास रखूँगी और इसका बहुत सारा ख्याल रखूँगी।
अरे झटका ने तो इतनी बड़ी खुशी दे दी मुझे। अगर ये गैया बहुत ज़्यादा दूध देती है तो मैं ढेर सारा मक्खन निकालूंगी और फिर मेरे मज़े बन जाएंगे। ऐसे ही रात गए जब patlu काम से घर वापस आता है तो मोटू patlu को सारी बात बता देती है, तो patlu भी खुश हो जाता है और दूसरे ही दिन से वो गैया के लिए घास काटने चला जाता है। अरे गैया के लिए ताज़ा ताज़ा घास लेकर जाऊंगा जिससे वो खाकर खुश हो जाएगी और फिर ज़्यादा दूध दिया करेगी। और फिर patlu वो सारा घास अपने साथ अपने घर ले जाता है और फिर वो गैया का दूध निकालता है। गैया बहुत ज़्यादा दूध देती है जो कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा था और उसके बाद वो अपने घर लाता है दूध को। अरे तुम्हारी दोस्त ने तो ठीक ही कहा था, इस गैया ने दस किलो दूध दिया है और वो भी बहुत ज़्यादा गाढ़ा दूध है ये।
अरे अब तो इसमें से मैं ढेर सारा मक्खन निकाल सकती हूँ और ये दूध बेच भी सकती हूँ। मैं ये दूध बेचकर जो पैसे जमा होंगे उससे सिलाई मशीन लूँगी और फिर मैं गांव वालों के कपड़े सिलाई किया करूँगी।
हाँ हाँ, जो तुम्हारा दिल करे तुम वो करना। अच्छा अब मैं खेतों की तरफ जा रहा हूँ, शाम को ही आऊँगा। और फिर उसके बाद मोटू खुशी खुशी उस दूध से मक्खन निकालती है। इस मक्खन से मैं देसी घी बनाऊंगी और जो दूध है वो दूध मैं बेचकर सिलाई मशीन खरीदूंगी जिससे मैं सबके कपड़े सिलाई करूंगी और पैसे कमाऊंगी। ऐसे ही समय बीत रहा था। बीतते समय के साथ मोटू ने एक सुंदर सी सिलाई मशीन खरीद ली थी और अब गांव वाले सारे ही मोटू से अपने कपड़े सिलाई करवाते थे जिससे उसके पास अच्छे खासे पैसे जमा हो जाते थे। और फिर मोटू और patlu दोनों हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी बिताने लगते हैं।